हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन की बात करें तो आपको पता ही है बाजार क्लोज है, कल के दिन भी बाजार क्लोज ही रहेगा, बट फिर भी अभी सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट स्टार्ट हो चुके हैं। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं एंड सैटरडे संडे भी अगर देखा गया तो काफ़ी बिजी यहाँ पे रहने वाला है। सो बड़े बड़े कंपनी के नंबर यहाँ पे आते हैं एंड अभी के अगर हम लोग क्यू थ्री के नंबर्स की ही बात करें सो आप सभी लोगों को पता है आज का दिन स्पेसिफिकली स्पेशल था ही इसलिए बिकॉज यस रिटेल सेक्टर का लिस्टेड स्पेस में नंबर वन अगर कोई कंपनी है तो वह है DMART. तो DMART के नंबर यहाँ पे आज के दिन आने वाले थे जो कि ऑलरेडी अभी यहाँ पे आ चुके हैं। सो कैसे रहे नंबर, इसी को हम लोगों को थोड़ा बहुत स्टडी यहाँ पे करना है। बट उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें हम लोग को पता होनी चाहिए। बेसिक चीज़ें मतलब क्या, अगर DMART की अगर हम लोग बात करें तो ये कंपनी कैसी, क्या छोटी कंपनी है? बिल्कुल भी नहीं। ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप अभी इसका बन चुका है। हाँ, पहले कंपनी काफ़ी हम लोग को छोटी कंपनी देखने को मिलती थी जब इसका आईपीओ आया था, ठीक है, तीन सौ रुपये के आसपास। फिर उसके बाद जो एक तरफा कंपनी ने यहाँ पे तेज़ी दिखा दी, एकदम 600-700% के रिटर्न्स बना के दिए, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अब ये कंपनी यहाँ पे आके क्या बन चुकी है, बहुत बड़ी लार्ज कैप कंपनी यहाँ पे बन चुकी है। एंड उसके बाद अभी आपको बताइए लार्ज कैप कंपनी में यूजुअली हम लोगों को जो रिटर्न्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, एवरेज रिटर्न कितने रहते हैं? यस, पाँच साल में डबल के हिसाब से, मतलब हंड्रेड परसेंट पाँच साल के आस हिसाब से हम लोग को रिटर्न्स वो बनते हुए देखने को मिल जाती है। ये एक बेसिक अनुमान होता है, ठीक है, ऊपर नीचे भी हो सकता है करके। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो DMART के नंबर्स, मतलब जैसे मैंने हमेशा कहा है कि किसी भी बिजनेस का नेचर समझो, ठीक है। अभी DMART के बिजनेस की अगर हम लोग बात करें, अभी कौन सा क्वार्टर के नंबर आएंगे जो कि आ चुके हैं क्वार्टर थ्री के। अभी क्वार्टर थ्री में क्या रहता है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। अभी ये जो स्पेस है ना दोस्तों, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, हाँ ये सबसे बेस्ट कमाई वाला स्पेस रहता है, क्योंकि बहुत सारे फेस्टिवल रहते हैं। दिवाली भी इसी के बीच में हम लोग को देखने को मिलती थी, बहुत सारे बहुत सारे अलग अलग फेस्टिवल्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। शादियों का भी बिजनेस देखने को मिल जाता है। मतलब क्या रहता है कि यहाँ पे रिटेल स्पेस में हम लोग को काफ़ी शानदार कमाई होती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। इसलिए अगर आप DMART के दिसंबर के नंबर्स देखेंगे तो उससे हमेशा एक ज़्यादा उम्मीद हमेशा बाज़ार को रहती है, ठीक है, क्योंकि इनके बिजनेस की भी अगर हम लोग बात करें उस टाइप का हम लोग को परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो अगर DMART की अगर बात करें तो आप इसके पहले भी क्वार्टर के नंबर्स को अगर एक, एक बार भी अगर आप गो थ्रू कर लोगे तो आप देख सकते हो जो दिसंबर का परफॉर्मेंस रहता है वो हम लोग को हमेशा ऑपरेटिंग प्रॉफिट के हिसाब से या फिर सेल्स के हिसाब से ज़्यादा ही देखने को मिल जाता है। अगर हम लोग ट्वेंटी टू की बात करें तो ट्वेंटी वन की भी अगर हम लोग बात करें तो क्या नज़र आता है, आप देख सकते हैं। ये देखिए कि सितंबर कैसा था सेवन सेवन एट नाइन, दिसंबर में nine two one eight and six six nine का प्रॉफिट कितना एट सिक्सटी सिक्स ऑपरेटिंग बात करें तो। तो आपको एक अंदाज़ा लग गया, ये चीज़ें हम लोग को थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए, ठीक है, तभी जाके नंबर्स पढ़ने में मज़ा आएगा, वरना सिर्फ नंबर्स मतलब क्या है, कितना करोड़ हुआ है, कितना प्रॉफिट हुआ है, सिर्फ अगर नंबरिंग के हिसाब से ही जाएंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। मतलब क्या है कि हाँ, इस वक्त के DMART के नंबर पढ़ते वक्त थोड़ी सी जो उम्मीदें हम लोगों की रहेगी at least quarterly and yearly numbers के प्रति, वो थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अभी आ जाते हैं कंपनी के नंबर की ओर कि कैसे रहे नंबर।
इसी को थोड़ा गो थ्रू कर लेंगे तो आप देख सकते हैं सबसे पहले फॉर्मेलिटी करेंगे, कंसोलिडेटेड नंबर है, ठीक है, जितने भी फिगर्स है करोड़ में देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन सीक्वेंस देखेंगे तो दिसंबर, सितंबर, दिसंबर सीक्वेंस एकदम सही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले रेवेन्यू के साथ, जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने इनके ट्रेलर में देखा था। रेवेन्यू देखा गया तो ईयरली क्वार्टरली परफॉर्मेंस अच्छा था, बट बाजार को इतना अच्छा नहीं लगा, जहाँ पे हम कह सकते हैं कि बहुत सारे लोगों ने इनके क्वार्टर के जो अपडेट्स थे पहले रेवेन्यू तक के, वो देखने के बाद सेलिंग होती हुई देखने को मिली थी। तो आप देख सकते हैं टोटल इनकम कितना है, तेरह हज़ार छः सौ पाँच करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर में तीन महीने पहले था बारह हज़ार छः सौ साठ करोड़, और एक साल पहले सेम क्वार्टर में कितना था, ग्यारह हज़ार छः सौ करोड़। सो हम कह सकते हैं yearly performance revenue wise and quarterly wise हम लोग को अच्छा ही देखने को यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे तो आप सभी लोगों को पता है यहाँ से इंपॉर्टेंट कहानी स्टार्ट हो जाती है, जो कि अभी हम लोग को नंबर में देखने को मिलेगी कि इतना कमाने के लिए कितना खर्च किया है। सो बारह हज़ार छः सौ छप्पन करोड़ का खर्चा हुआ है साढ़े तेरह हज़ार करोड़ की कमाई करने के लिए, इतनी कमाई करने के लिए। पिछले क्वार्टर में ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ हुआ था और एक साल पहले दस हज़ार सात सौ या फिर हाँ दस हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास आप रफली चाहो तो बोल सकते हो। तो इनकम से एक्सपेंसेस हटा देंगे, प्रॉफिट मिलेगा या फिर लॉस मिलेगा। तो DMART तो कोई लॉस मेकिंग कंपनी नहीं, प्रॉफिट में ही है। हाँ, प्रॉफिट ऊपर नीचे होता रहता है, तो बिना किसी एडजस्टमेंट वाला प्रॉफिट कितना है, nine forty eight point something something, ठीक है, प्रॉफिट। चलो नाइन फोर्टी नाइन आप चाहो तो राउंडेड फिगर पकड़ सकते हो, ये है प्रॉफिट। लास्ट टाइम कितना था, एट फिफ्टी टू करोड़ का प्रॉफिट, और उसके पहले एट वन टू करोड़ का प्रॉफिट। तो एक साल में आठ सौ बारह का प्रॉफिट साढ़े नौ सौ हो गया, साढ़े आठ सौ का प्रॉफिट साढ़े नौ सौ देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बिना किसी एडजस्टमेंट वाला प्रॉफिट, जिसको हम लोग एन पी बी टी भी बोलते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बोलते हैं, ठीक है, तो अच्छा ही वो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अच्छा है मतलब क्या है कि हाँ प्रीवियस नंबर्स के हिसाब से वो ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उसके बाद आप सभी लोगों को पता है ये पैसे को तो फाइनली प्रॉफिट नहीं बोल सकते, बिकॉज क्या आ जाता है बीच में, सरकार आ जाती है भाई टैक्स दो करके। तो चलिए आपको यहाँ पे टैक्स देना पड़ेगा, एंड वो टैक्स देने के बाद जो आता है हाथ में उसको बोलते हैं फाइनल प्रॉफिट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं N P A T. So company का पैट कितना है, सो आप यहाँ पे देख सकते हो सिक्स नाइन्टी करोड़ के आसपास। ये देखो लास्ट टाइम कितना था, सिक्स ट्वेंटी थ्री करोड़, और एक साल पहले कितना था, फाइव नाइन्टी करोड़। तो आप देख सकते हैं पाँच सौ नब्बे का प्रॉफिट कितना हो गया, छः सौ नब्बे, मतलब सौ करोड़ की रफली जंप हम लोग को देखने को मिल रहा है। ईयरली परफॉर्मेंस अच्छा है। एंड सिक्स ट्वेंटी थ्री का कितना हो गया, सिक्स नाइन्टी। तीन महीने के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो रफली आप बोल सकते हो सिक्सटी फाइव सेवेंटी ऐसे ही उसी के बीच में हम लोग को प्रॉफिट में जंप देखने को यहाँ पे मिली है। सो ईयरली एंड क्वार्टरली भी अगर हम लोग बात करें, चाहे हम लोग रेवेन्यू की बात करें, एन पी बी टी की बात करें, एन पी ए टी की बात करें, सब कुछ परफॉर्मेंस हम लोग को बढ़िया ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो कंपनी का ई पी एस। अभी ई पी एस में कोई बड़ा रॉकेट साइंस होता नहीं है, अल्टीमेटली आप लोगों को नेट प्रॉफिट का ही कंपोनेंट उसमें देखने को मिल जाता है। तो जैसा नेट प्रॉफिट वैसा ही ई पी एस रहेगा। तो आप देख सकते हैं ई पी एस कितना है, टेन पॉइंट सिक्स टू।
लास्ट टाइम तीन महीने पहले था 9.58 एंड उसके पहले कितना था 9.10। तो ईयरली क्वार्टरली हम लोग यहाँ पे ईपीएस को भी अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो वहाँ पे भी हम लोग को ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल रही है। हाँ, अभी जो ग्रोथ का परसेंटेज होता है वो इसमें हम लोग को बहुत ही एवरेज ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल जाती है, इसलिए इनका एवरेज रिटर्न भी पाँच साल में डबल के हिसाब से एक्सपेक्ट करना चाहिए। उस हिसाब से हम लोग को ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे अपडेट्स भी देखने को मिल रहे हैं जो कि मैनेजमेंट में बदलाव से रिलेटेड हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। सो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की बात करें तो वहाँ पे भी अपॉइंटमेंट जैसी चीज़ें होती हुई देखने को मिल रही है, तो इन पॉइंट्स को भी आप लोगों ने ज़रूर फोकस में यहाँ पे रखना है। एंड फाइनल अगर हम लोग यहाँ पे प्रेस रिलीज की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो वहाँ पे स्टैंड अलोन का परफॉर्मेंस बताया जाता है जो कि ऑलरेडी हम लोग कंसोलिडेटेड नंबर पढ़ चुके हैं। तो इसमें एक ही चीज़ रहती है, स्टोर्स कितने ऐड किए हैं, जो कि हम लोग को प्रीवियस ट्रेलर से भी पता चल चुका था। यस, और नए पाँच स्टोर यहाँ पे DMART ने क्वार्टर थ्री में यहाँ पे ऐड करके रखे हुए। हाँ, पहले जितना स्पेस और पेस हम लोग को देखने को मिलता था, सो उतना पेस तो यहाँ पे नहीं होगा। एक टाइम के बाद आपकी जो नंबर ऑफ ओपन करने वाले जो स्टोर्स रहेंगे वो यहाँ पे रुक जाएंगे, ठीक है। पहले तो एकदम ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को दस पंद्रह बीस ऐसे स्टोर्स ओपन होते हुए देखने को यहाँ पे मिलते थे, ठीक है। अभी हाल ही की अगर हम लोग बात करें तो एक और नया स्पेस उन्होंने यहाँ पे खरीद लिया है दूसरे कंपनी से रिलेटेड, तो उसका अपडेट हम लोग को क्यू फोर में देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो DMART के नंबर जो हम लोग को देखने को मिल चुके हैं वो ओके के टाइप के ही नंबर है। क्वार्टरली ईयरली अगर बात करें तो लिटिल बिट जो ग्रोथ देखने को मिल जाता है वैसा ही परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली अभी मंडे के दिन देखने वाली बात होगी कि DMART के नंबर के प्रति बाजार का रिएक्शन क्या होता है। अभी तक अगर देखा गया तो पास्ट हिस्ट्री के हिसाब से, पास्ट हिस्ट्री मतलब अगर पाँच साल का डेटा आपके सामने रख दूँ तो यस, पिछले कई प्रीवियस क्वार्टर से अगर देखा गया तो बाजार को DMART के नंबर इतने कुछ इंप्रेसिव नहीं लगे हैं। छोटा मोटा तेजी आ जाता है बट येस जो बड़ा स्पाइक देखने को मिल जाता है वो अभी तक बाजार ने उनको यहाँ पे थम्स अप नहीं दिया है। एंड एक अच्छी तेजी के बाद स्टॉक हम लोग को एक ही रेंज में फिलहाल तो चलते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये देखने वाली बात ज़रूर होगी। एंड खास करके जैसे मैंने कहा कि ये जो सारी चीज़ें होती है कि स्टॉक का मूड बदलता है ऊपर या फिर नीचे, ये डिपेंड करता है बड़े प्लेयर्स के हिसाब से, ठीक है। तो बड़े प्लेयर्स को ये नंबर्स कैसे लगते हैं ये एक देखने वाली बात ज़रूर यहाँ पे रहने वाली है। बाकी अगर हम लोग बात करें, अगर कोई किसी के रडार के ऊपर अगर ये टारगेट है कि पाँच साल में डबल के हिसाब से स्टॉक को कंसिडर करना है तो फिर DMART अगर वो यहाँ पे सोच रहा है तो फिर वो कोई गलत बात नहीं है, बिल्कुल सही कंपनी आप यहाँ पे सोच रहे हो, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, पचहत्तर परसेंट प्रमोटर के पास है, F I S D S भी अगर देखेंगे तो पंद्रह सोलह परसेंट ऑलरेडी इनके पास है। एंड पब्लिक की बात करें तो साढ़े नौ परसेंट की होल्डिंग के साथ वो यहाँ पे चल ही रहे हैं। देन अगर हम लोग बात करें बैलेंस शीट भी स्ट्रांग है, पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार करोड़ के रिजर्व्स नजर आते हैं, इनफैक्ट सोलह हज़ार करोड़ की नजर आ रहे हैं। लॉन्ग टर्म बोरिंग भी जीरो, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो, तो एकदम बैलेंस शीट के हिसाब से भी तगड़ी कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बड़ी कंपनी है, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। प्रॉब्लम ये हो जाता है कि लोगों को लगता है कि नाम बड़ा है DMART जो कि है ही, बट हाँ रिटर्न्स के मामले में भी वो आपको एकदम ज़्यादा रिटर्न्स देंगे तो नहीं, आपको रिटर्न्स ज़्यादा चाहिए तो फिर आपको फिर छोटी कंपनी पकड़नी पड़ेगी, बट वहाँ पे रिस्क भी उतना ज़्यादा यहाँ पे रहता है, ठीक है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करेंगे तो तेरह सौ करोड़ का कैश भी DMART के बैलेंस शीट में हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ओवरऑल कंक्लूजन की बात करें तो कंपनी काफ़ी डिसेंट कंपनी है, ठीक है। अगेन कहना चाहूँगा एकदम फास्ट रिटर्न हर कोई यहाँ पे चाहता है, तो उसके लिए आपको छोटे ही कंपनीज पकड़ने यहाँ पे पड़ेंगे रिटेल स्पेस में।
एंड अभी की अगर हम लोग बात करें तो एवरेज परफॉर्मेंस के हिसाब से आप ज़रूर चाहो तो DMART को कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो। अगर पीयर कंपैरिजन की अगर हम लोग बात करें तो लिस्टेड स्पेस में आप सभी लोगों को पता है ट्रेंट लिमिटेड, ठीक है, जो कि टाटा ग्रुप की कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी ये भी हुआ करती थी, बट अभी ये भी कंपनी आप देख सकते हो ज़बरदस्त बड़ी कंपनी बनते हुए देखने को मिल सकती है। लाख सवा लाख करोड़ के मार्केट कैप के आसपास ये भी कंपनी हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रही है। सो DMART के आसपास अगर कोई है कंपटीशन देने वाला अगर कोई स्टॉक तो वो टाटा ग्रुप का ही है, ठीक है। एंड इसके ऊपर भी मैंने अलग से वीडियो बनाया था कि ट्रेंट लिमिटेड ये DMART का खुद का ही देखा गया तो रिटेल स्पेस में कॉम्पिटिटर होने के बावजूद RADHAKISHAN DAMANI ने इसके शेयर्स खरीद के यहाँ पे रखे हुए थे। सो ये भी एक चीज़ हम लोग को सीखने को और देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो येस, एकदम ऑल ओवर इंडिया लेवल पे तो आपको बताइए रिलायंस रिटेल एकदम ज़बरदस्त तरीके से वर्क यहाँ पे कर रहा है, ठीक है। उसके जब नंबर्स आएंगे रिलायंस के तो उनका रिटेल स्पेस का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा वो तो हम लोग स्टडी करेंगे। वो तो ऑनलाइन बिजनेस यहाँ पे ज़बरदस्त करते हैं तो उसका फ़ायदा यहाँ पे रहता ही है। DMART का फोकस की अगर हम लोग बात करें तो ऑफलाइन बिजनेस की ओर इनका ज़्यादा फोकस हम लोग को रहते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने डिटेल में कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो आप लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।